हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। IPL 2024 की शुरुआत होने जा रही है और पहला मुकाबला धोनी और कोहली के बीच में खेला जाने वाला है। लंबे अरसे के बाद हमें धोनी ग्राउंड पर नजर आने वाले हैं, वहीं विराट कोहली भी एक लंबे अरसे के बाद टी ट्वेंटी फॉर्मेट में नजर आएंगे। ऐसे में इन दोनों को हमें एक साथ खेलता देख बहुत ही मजा आने वाला है, एक दिलचस्प नज़ारा होगा। और कौन सी टीम में मुकाबला जीतेगी, क्या चेन्नई जीतेगी, क्या बैंगलोर की टीम जीतेगी, ढूंढेंगे इसी सवाल का जवाब, आपको बताएंगे कौन सी टीम में मुकाबला जीत सकती है। उसके अलावा फैंसी टीम वगैरह भी इस वीडियो में डिस्कस की जाएगी। बहुत ही कमाल का ये एनालिसिस होने वाला है और ये जो वीडियो है मेरी अब तक की वीडियो से एकदम अलग वीडियो है, बहुत ही कमाल का और अलग टाइप का बैटल मैं करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। तो ये जो मुकाबला है 22 मार्च को खेला जाने वाला, रात 8:30 बजे से एम चिदम्बरम स्टेडियम यानी कि चेन्नई के मैदान पर खेला जाने वाला है। पिछली कहानी जहां पे खत्म हुई थी वहीं से ये कहानी शुरू हो रही है। चेन्नई सुपर किंग इस साल अपना ताज डिफेंड करेगी, वहीं आरसीबी की टीम पे जो कलंक था कि ये कप कभी नहीं जीत सकते, वो अब कलंक हट चुका है, क्योंकि इनकी महिलाओं ने यानी कि विमेंस टीम ने जो है कप जीत लिया है, इस साल की चैंपियन है। तो क्या जो है विराट कोहली की सेना, फैफ डुप्लेसिस की सेना भी इस साल जो अब तक नहीं हुआ है वो करके दिखलाएगी? ढूंढेंगे इसी सवाल का जवाब और पहले मैच में लगभग तय हो जाएगा कि इस साल आरसीबी का प्रदर्शन कैसा रहने वाला है। तो ये मुकाबले, ये मुकाबला कौन सी टीम जीत सकती है, इस पर फोकस करते हैं। सबसे पहले दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 देख लेते हैं। तो दोनों टीमों की प्लेइंग 11 आपके स्क्रीन पर है, जो कि बड़ी ही ज़बरदस्त नजर आ रही है। डिवोन कॉनवे कुछ मैचों के लिए बाहर हैं, तो उनकी जगह रचित रविंद्र जो है ओपन करते हुए नजर आएंगे। वहीं मोइन अली की जगह एक और ज़्यादा ज़्यादा बदलाव हो सकता है कि मुस्तफ़िजुर रहमान आपको खेलते हुए दिखाई दे दे और तुषार देशपांडे की जगह जो है मुकेश चौधरी हो सकता है आपको दिखाई दे दें। और बात की जाए आरसीबी की, तो आरसीबी में एक चेंज हो सकता है, विल जैक को एडजस्ट किया जा सकता है। विल जैक किसकी जगह एडजस्ट होंगे? ट्रेसी टोपली की जगह एडजस्ट हो सकते हैं, पर ट्रेसी टोपली को अगर बाहर कर दें तो गेंदबाजी कमज़ोर हो जाएगी। बाकी तो दोनों टीमों की टीम जो है बड़ी ज़बरदस्त नज़र आ रही है और बहुत ही कमाल का ये मुकाबला होने वाला है। चलिए बिना किसी देर का बैटल शुरू करते हैं। सबसे पहले ओपनर्स की बैटल्स देख लेते हैं। तो यहाँ पर चेन्नई की तरफ से ओपन करने वाले हैं रचिन रविंद्र और ऋतुराज गायकवाड़। वहीं आरसीबी की तरफ से ओपन करने वाले हैं फैफ डुप्लेसिस और विराट कोहली। फॉर्म की बात की जाए तो रचिन रविंद्र यहाँ पर बयासी, fifty nine, sixty eight back to back जो है फिफ्टी जड़ के आ रहे हैं। साथ ही साथ इनके साथ गेंदबाजी का भी एडवांटेज आ जाता है। वहीं फैफ डुप्लेसिस की बात की जाए तो यही ये भी बैक टू बैक फिफ्टीज यहाँ पे जड़ के आ रहे हैं। वहीं सीएसके के सामने भी ये अच्छा करते हैं और आरसीबी के सामने रचित रविंद्र अभी तक मैच नहीं खेले, आईपीएल वगैरह का एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन फैफ डुप्लेसिस को काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है। सीएसके इनकी एक्स टीम भी और इस वेन्यू पर भी साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा रन बना चुके हैं, क्योंकि पहले ये सीएसके से खेला करते थे। सीएसके के खिलाफ तीन पारियों में एक सौ आठ रन बना चुके हैं। तो यहाँ पर फैफ का पलड़ा थोड़ा सा रचिन के सामने जो है भारी पड़ रहा है। रचिन बहुत अच्छे फॉर्म में है।
बट एक्सपीरियंस के मामले में फैफ थोड़ा सा भारी पड़ रहे हैं। वहीं ऋतुराज के सामने विराट कोहली है, दोनों बहुत ही कमाल के खिलाड़ी, टैलेंटेड प्लेयर और टेक्निक के मामले में दोनों ही ज़बरदस्त है। फॉर्म की बात की जाए तो ऋतुराज ने अभी हाल ही में अपना फॉर्म प्राप्त किया है बैक टू बैक फ्लॉप पारियां देने के बाद। वहीं विराट कोहली काफ़ी लंबे समय से टी ट्वेंटी फॉर्मेट नहीं खेले, लेकिन यहाँ पे thirty eight, forty six, twenty nine का स्कोर करते हुए नजर आए। मतलब कि इनके कद के हिसाब से एक एवरेज फॉर्म हम कह सकते हैं। वही सीएसके के खिलाफ एक 50, एक 30 का स्कोर देखने को मिल रहा है और आरसीबी के खिलाफ भी अगर ऋतुराज का देखा जाए तो 28, 38, 33 का स्कोर देखने को मिल रहा है। तो दोनों का बैटल लगभग लगभग यहाँ पे सेम चल रहा है, बट एक्सपीरियंस के मामले में यहाँ पर विराट कोहली ऋतुराज गायकवाड़ से थोड़ा सा जो है आगे निकल जाते हैं और यहाँ पर ये भी थोड़ा भारी साबित हो रहे हैं। तो ओपनर्स बैटल में जो है यहाँ पर मैं सीएसके को देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन मार्क्स, वहीं आरसीबी को देना चाहूँगा टेन आउट ऑफ टेन मार्क्स, क्योंकि इनके पास है फैफ डुप्लेसिस जो कि अगर टिक गए तो सुफड़ा साफ कर सकते हैं, विराट कोहली जो कि इनका साथ निभाएंगे और अंत तक बैटिंग करते हैं। साथ ही साथ इनको मैंने एक मार्क्स काटा है इसलिए क्योंकि इनको आईपीएल का एक्सपीरियंस नहीं है, और ऋतुराज को एक मार्क्स इसलिए काटा है क्योंकि ये अभी हाल ही में फॉर्म में वापसी की है बैक टू बैक फ्लॉप बारियाँ देने के बाद। तो यहाँ पर आठ मार्क्स मिलते हैं ओपनर्स बैटल में सीएसके को, और टेन मार्क्स मिलते हैं आरसीबी को। मिडिल ऑर्डर की बैटल देखी जाए तो इनके पास सीएसके के पास है डैरल मिचेल और शिवम दुबे, वहीं रजत पाटीदार और ग्लेन मैक्सवेल दो बल्लेबाज, दो शानदार बल्लेबाज आरसीबी के पास है। अगर डैरल मिचेल के सामने रजत पाटीदार को कंपेयर किया जाए तो इनका कद बहुत ज़्यादा छोटा हो जाता है। वहीं फॉर्म के हिसाब से देखा जाए तो एक थर्टी प्लस का स्कोर, उसके अलावा बैक टू बैक यहाँ पे हमें फ्लॉप पारियाँ भी देखने को मिल रही है। वहीं डैरल मिचेल का देखा जाए तो फिफ्टी, यहाँ पे थर्टी प्लस, यहाँ पे थर्टी प्लस, प्लस बॉलिंग का भी जो है एडवांटेज जुड़ जाता है। और चेन्नई के मैदान पे मैच होने वाला है जो कि एक स्लो सरफेस है, स्लो सरफेस पे बहुत अच्छी बैटिंग करते हैं और इनके साथ बॉलिंग का भी एडवांटेज है ही, तो इनका पल्ला थोड़ा भारी हो जाता है। साथ ही साथ शिवम दुबे के सामने ग्लेन मैक्सवेल दोनों बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं। फॉर्म के हिसाब से देखा जाए तो एक सेंचुरी पिछली पांच पारियों में मैक्सवेल के बल्ले से देखने को मिल रही है, वहीं शिवम दुबे के बल्ले से दो सेंचुरी और एक सेवेंटी प्लस का स्कोर देखने को मिल रहा है। वहीं मैक्सवेल एक सेंचुरी लगाने के बाद थोड़े शांत से नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर शिवम दुबे का बैटिंग के हिसाब से पल्ला थोड़ा भारी नजर आ रहा है। विकेट तो इन्होंने पिछले पांच पारियों में भी नहीं लिया और इन्होंने भी नहीं लिया है। वहीं आरसीबी के सामने जब शिवम दुबे खेलते हैं तो 52, 95, 46 इस तरीके का स्कोर करते हैं और छियानवे का एवरेज यहाँ पे है, तो काफ़ी आगे शिवम दुबे निकल जा रहे हैं in comparison to Glenn Maxwell. बारह पारियों में सिर्फ तीन सौ चौंसठ रन ही बना पाए हैं ये सीएसके के सामने। हालांकि आखिरी इनिंग जो खेले थे उसमें 76 रन इन्होंने बनाए थे और एक विकेट भी लिया था, उससे पहले दो विकेट लिया था, यहाँ छब्बीस रन बनाए थे, यहाँ बाईस रन बनाए थे, तो ठीक है प्रदर्शन, लेकिन शिवम दुबे का बहुत ज़्यादा बेटर नजर आ रहा है। तो यहाँ पर मिडिल ऑर्डर के कंपैरिजन में चेन्नई की टीम काफ़ी जो है आगे नजर आ रही है और यहाँ पर मैं नौ नंबर देना चाहूँगा, nine out of ten marks CSK को मिडिल ऑर्डर के लिए, और आरसीबी को जो है मैं फाइव मार्क्स देना चाहूँगा। ब्रेकिंग मैं आपको बता देता हूँ, मैंने यहाँ पे पाँच नंबर्स दिए हैं, फाइव मार्क्स दिए हैं शिवम दुबे को, चार मार्क्स दिए हैं डैरल मिचेल को, रजत पाटीदार को सिर्फ एक नंबर दिया है, ना फॉर्म अच्छा है ना ही एक्सपीरियंस है, और Four, four out of ten, four out of five marks दिया है यहाँ पे मैक्सवेल को। तो इस तरीके से मिडिल ऑर्डर में चेन्नई को मिलते हैं नौ मार्क्स और आरसीबी को मिलते हैं five marks. Lower middle order देखा जाए तो चेन्नई के पास है एम एस धोनी और मोइन अली, वहीं आरसीबी के पास है कैमरन ग्रीन और महिपाल लमरोर। यहाँ पर एम एस धोनी जो कि बहुत नीचे बैटिंग करते हैं, सालों से बैटिंग नहीं करी है, अचानक से जो है आईपीएल में बैटिंग करेंगे और फॉर्म देखा जाए तो कुछ खास रहा नहीं है, back to back single digit score है। और वहीं इनके सामने कैमरन ग्रीन है जो कि नए ज़माने के प्लेयर हैं, लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं और फॉर्म भी अच्छा है। ये देखिए चौंतीस रन एक विकेट, एक सौ चौहत्तर रन, पच्चीस रन एक विकेट, लगातार एक एक विकेट हर मैच में भी लिया है और रन भी लगातार कर रहे हैं। हालांकि चेन्नई के सामने इनके नंबर्स कुछ खास हैं नहीं। और धोनी की बात की जाए तो इनके साथ कप्तानी और विकेट कीपिंग का एडवांटेज आ जाता है, इनके साथ बैटिंग और बॉलिंग का आ जाता है। तो मौजूदा फॉर्म के हिसाब से देखा जाए तो कैमरन ग्रीन का पलड़ा भारी नजर आ रहा है धोनी की तुलना में, फॉर्म भी बेटर है। वहीं मोइन अली के सामने महिपाल लैमरोर है। हाँ, हालांकि इनके पास कप्तानी का एक प्लस पॉइंट जुड़ जाता है, कप्तानी बहुत ज़बरदस्त करते हैं एम एस धोनी, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। मोइन अली के सामने महिपाल लमरोर है। फॉर्म देखा जाए तो महिपाल लमरोर का फॉर्म बड़ा ही ज़बरदस्त नज़र आ रहा है, तीस, थर्टी प्लस, थर्टी प्लस या फोर्टी एट, साथ ही साथ तीन विकेट भी लिया, अठारह एक विकेट, मतलब बॉलिंग और बैटिंग दोनों का एडवांटेज मिल जाता है। और मोइन अली के साथ भी सेम सीन है, गेंदबाजी में आखिरी मैच जो खेले थे उसमें दो विकेट लिया, लेकिन उससे पहले कुछ खास रन नहीं किया है। आरसीबी के सामने उन्नीस एक विकेट, चौंतीस दो विकेट, यहाँ तेईस रन, बीस पच्चीस तीस पैंतीस करते हैं, तेईस पारियाँ खेलते हैं, लेकिन फॉर्म फिलहाल में उतना अच्छा नहीं है। एक्सपीरियंस है इनके पास बट फॉर्म नहीं है। और महिपाल लमरोर के साथ फॉर्म है, बैटिंग में बहुत ही अच्छा कर रहे हैं, साथ ही साथ गेंदबाजी का भी एडवांटेज मिल जाता है। सीएसके के खिलाफ भी एक फोर्टी टू का स्कोर कर चुके हैं। तो लोअर मिडिल ऑर्डर में मैंने सीएसके को सिर्फ फाइव मार्क्स दिए, फाइव आउट ऑफ टेन मार्क्स। वहीं आरसीबी को जो है एट मार्क्स दिए हैं यहाँ पे, four marks for Cameron Green, four marks for Mahipal Lomror और two marks for M S Dhoni and three marks for Moeen Ali. ये है इसकी ब्रेकिंग, ठीक है। तो फाइव मार्क्स मैंने दिए हैं सीएसके को और एट मार्क्स मैंने दिए हैं आरसीबी को। लोअर ऑर्डर देखा जाए, डीप डाउन देखा जाए तो चेन्नई के पास रविंद्र जडेजा हैं। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है, बुरी तरीके से कोलैप्स होता है, तो रविंद्र जडेजा बहुत अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। शार्दुल ठाकुर बहुत अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, पिछले आईपीएल में हमने देखा भी, और आरसीबी के सामने ही इन्होंने कूटा था सिक्सटी एट रन। वहीं आरसीबी के पास है दिनेश कार्तिक जो कि बहुत ही कमाल के फिनिशर साबित हुए हैं हाल फिलहाल में, और करण शर्मा भी इनके पास मौजूद हैं, ठीक है। तो रवि रचित सॉरी रविंद्र जडेजा की बात किया तो 87 दो विकेट, 112 एंड 1 विकेट, यहाँ चार विकेट, 12 एक विकेट, 15 एक विकेट, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ये ज़बरदस्त फॉर्म में है और गजब का कॉन्फिडेंस है। पिछले साल गजब का मैच जिताया था, दो गेंदों पे दस रन बनाकर, कौन बोल सकता है। वहीं कार्तिक का देखा जाए तो ये भी अच्छे फॉर्म है, sixty eight, ninety three, thirty one का स्कोर यहाँ करते हुए नजर आए, ये भी अपने बुढ़ापे में बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं। वहीं सीएसके के सामने भी 28, 26, 34, फोर ट्वेंटी सिक्स का स्कोर यहाँ पे करते हुए नजर आए, तो इनके भी नंबर्स ज़बरदस्त। नीचे बैटिंग करते हैं तो उसके हिसाब से ये नंबर्स बहुत ज़बरदस्त हैं। उनतीस पारियों में छः सौ पचहत्तर इनका सीएसके के सामने है। वहीं अपने जडेजा भी कुछ कम नहीं है। फ़र्क ये है कि ये जो 93 68 किया है इन्होंने डोमेस्टिक लेवल पे किया है, वहीं जो जडेजा ने 87 वन एंड 112 किया है, ये जो है इन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे किया है। तो यहाँ पे जडेजा का पल्ला थोड़ा सा थोड़ा सा भारी नज़र आ रहा है। वहीं करण शर्मा की तुलना की जाए शार्दुल ठाकुर से, तो शार्दुल ठाकुर मच बेटर बैटिंग कर जाते हैं करण शर्मा से। करण शर्मा भी अच्छी बैटिंग करते हैं, फॉर्म देखा जाए तो एक 23 का स्कोर देखने को मिला, अच्छे खासे रन बना लेते हैं, छक्के भी लगा लेते हैं, बट शार्दुल ठाकुर प्रॉपर बैटिंग करके दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ सेंचुरी चढ़ी, दो विकेट, पचहत्तर रन यहाँ बनाया और आईपीएल में यहाँ पे 68 आरसीबी के सामने ही बनाया था, विकेट भी लिया था और आरसीबी के सामने ये देखिए लगातार विकेट भी लेते हैं, तो बैटिंग बॉलिंग दोनों में ही शार्दुल ठाकुर करण शर्मा से ज़्यादा बेटर नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर लोअर मिडिल डीप डाउन देखा जाए तो मैंने सीएसके को टेन मार्क्स दिए हैं क्योंकि दोनों ज़बरदस्त फॉर्म में है यहाँ पे, तो five marks for Jadeja, five marks marks for Shardul Thakur. यहाँ पे आ, मैंने आरसीबी को एट मार्क्स दिया है, four marks for Dinesh Karthik and four marks for Karan Sharma, ठीक है। पेसर्स का कंपैरिजन किया जाए तो इनके पास दीपक चहर, तुषार देशपांडे और शार्दुल ठाकुर है। वहीं आरसीबी के सामने, आरसीबी के पास जो है रेसी टोपली, मोहम्मद सिराज और आकाशदीप मौजूद है। फॉर्म देखा जाए तो दीपक चहर के सामने रेसी टोपली बहुत ही कमाल के खिलाड़ी, रेसी टोपली इंटरनेशनल मैचों में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बहुत ही धमाल मचाया, लेकिन हाल फिलहाल का फॉर्म कुछ खास नहीं है। एक एक विकेट लिया है, कभी कभी विकेट लिस्ट भी गई है, आईपीएल का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। वहीं दूसरी तरफ है दीपक चहर जो कि दो विकेट, छः विकेट, दो विकेट, तीन विकेट लगातार तबाही मचा के आ रहे हैं। वही आरसीबी के सामने भी दो दो विकेट, तीन तीन विकेट लगातार लिया। इस वेन्यू पर भी उन्नीस विकेट उखाड़ चुके, इस वेन्यू पर भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। तो दीपक चहर का पलड़ा बहुत ज़्यादा भारी नजर आ रहा है in comparison to Reece Topley. Reece Topley की जगह आरसीबी चाहे तो अल्जरी जोसेफ को भी खिला सकती है, इनके पास ऑप्शन है, ठीक है। वही तुषार देशपांडे के सामने मोहम्मद सिराज है। मोहम्मद सिराज बहुत ही बड़े खिलाड़ी, इंटरनेशनल लेवल पे अपना नाम बना चुके हैं, लेकिन फॉर्म बहुत ज़्यादा बेकार है। सिर्फ एक दो विकेट छोड़ दिया जाए तो हर मैच में विकेट लेस गए हैं और सीएसके के खिलाफ यहाँ पे एक विकेट छोड़ दिया जाए तो हर मैच में विकेट लेस गए हैं। बहुत ही बेकार फॉर्म और सीएसके के खिलाफ नंबर्स। वहीं तुषार देशपांडे का देखा जाए तो दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं, दो दो तीन तीन विकेट ले रहे हैं और आरसीबी के सामने एक मैच खेले हैं और तीन विकेट निकाला है। और सिराज ने पांच मैचों में जो है सिर्फ एक विकेट निकाला सीएसके के सामने। तो यहाँ पर तुषार देशपांडे का पलड़ा भी सिराज के सामने बहुत भारी नजर आ रहा है। इस वेन्यू पर भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, दस विकेट ले चुके हैं। और उसके अलावा इनके पास मौजूद है शार्दुल ठाकुर, बैटिंग तो करेंगे ही लेकिन गेंदबाजी भी तो करेंगे, प्रॉपर गेंदबाज भी हैं ये। और यहाँ दो विकेट, यहाँ दो विकेट, यहाँ एक विकेट, यहाँ एक विकेट, साथ ही साथ आरसीबी जब सामने हो तो तीन विकेट, दो विकेट, यहाँ अड़सठ एक विकेट, यहाँ एक विकेट, यहाँ एक विकेट, मतलब कि रन भी बनाते हैं, विकेट भी लेते हैं। और आकाशदीप सामने है, ये भी बहुत अच्छे फॉर्म है, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट लगातार जो है विकेट लेते हुए नजर आ रहे हैं।
तो इनका सिर्फ एक गेंदबाज आरसीबी का विकेट लेता हुआ लगातार नजर आ रहा है, जो कि है आकाशदीप। बाकी गेंदबाज उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, हालांकि क्वालिटी गेंदबाज इनके पास मौजूद है। उसके अलावा कैमरन ग्रीन का इनके पास ऑप्शन मौजूद है। मैक्सवेल वो तो स्पिन में आ गए, तो कैमरन ग्रीन भी पेस गेंदबाजी कर लेते हैं। वहीं सीएसके के पास जो है डैरल मिचेल मौजूद है, जो कि गेंदबाजी कर सकते हैं मीडियम पेस। चेन्नई की विकेट पे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पेसर्स के बैटल में सीएसके को दिया है 9 आउट ऑफ 10 मार्क्स, वहीं सिक्स, ओनली सिक्स मार्क्स मैंने दिए हैं आरसीबी को, क्योंकि रेसी टोपली फॉर्म में नहीं है तो 1.5, सिराज कुछ खास फॉर्म में नहीं, नहीं सीएसके के खिलाफ भी अच्छा नहीं करते हैं 1.5, और दीपक चहर को इनके तुलना में 3 मार्क्स, तुषार देशपांडे को 3 मार्क्स, शार्दुल को भी मैंने यहाँ 3 मार्क्स दिए हैं और आकाशदीप को 3 मार्क्स दिए हैं, ठीक है। तो ये है इनकी ब्रेकिंग। सीएसके को मिले हैं पेसर्स की बैटल में 9 नंबर्स और आरसीबी को 6 नंबर्स मिले हैं। स्पिनर्स की तुलना की जाए तो यहाँ पर महेश थिक्सेना के सामने है करण शर्मा, दोनों बहुत ही कमाल के खिलाड़ी हैं। और फॉर्म देखा जाए तो थिक्सेना कुछ खास फॉर्म में है नहीं, यहाँ पे एक एक विकेट जरूर लिया है, लेकिन यहाँ पे करण शर्मा ज़बरदस्त फॉर्म में है। 2 विकेट, 4 विकेट, 2 विकेट, 1 विकेट, लगातार विकेट लेते हुए नजर आए हैं। बट आरसीबी के सामने थिक्सेना बहुत अच्छा करते हैं, 4 विकेट, 3 विकेट, 1 विकेट, 3 पारियों में ही 8 विकेट ले चुके हैं और इस वेन्यू पर गेंदबाजी करने का अच्छा एक्सपीरियंस भी है। वहीं सीएसके के सामने ये अच्छा नहीं करते हैं, 6 पारियों में सिर्फ 3 विकेट ही ले पाए हैं। तो फॉर्म के हिसाब से करण शर्मा थोड़ा बेटर नजर आ रहे हैं, लेकिन एक दूसरे खिलाफ प्रदर्शन करने की बात की जाए तो आरसीबी के खिलाफ थिक्सेना ज़्यादा बेटर प्रदर्शन करते हैं, करण शर्मा सीएसके के खिलाफ उतना नहीं कर पाते हैं। वहीं मैक्सवेल के सामने जडेजा है, बैटिंग हटा दिया जाए तो गेंदबाजी में जडेजा का कद बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। ये देखिए 2 विकेट, 1 विकेट, 4 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, लगातार विकेट लिया। वहीं मैक्सवेल को तो पिछली 5 पारियों में विकेट ही नहीं मिला है। लेकिन अगर बात की जाए सीएसके के खिलाफ तो 1 विकेट, 2 विकेट, यहाँ 1 विकेट, सीएसके के खिलाफ विकेट लेते हुए नजर आए हैं यहाँ पे मैक्सवेल। और आरसीबी के खिलाफ जडेजा की बात की जाए तो 3 विकेट, 3 विकेट का कई प्रदर्शन किया है। मैक्सवेल को बहुत परेशान करते हैं जडेजा, गजब का बोल्ड मारते हैं। तो यहाँ पे जडेजा का भी कद थोड़ा भारी हो जाता है। साथ ही साथ इनके पास सीएसके के पास जो है रचित रविंद्र का भी ऑप्शन मौजूद है, मोइन अली का भी ऑप्शन मौजूद है। वहीं आरसीबी की बात की जाए तो आरसीबी के पास विल जैक को अगर खिलाते हैं तो एक ऑप्शन मिल जाएगा, अदरवाइज स्पिनर्स में इनके पास ऑप्शंस की कमी है। इसलिए मैंने यहाँ पे 8 मार्क्स दिए हैं सीएसके को और 6 मार्क्स दिए हैं आरसीबी को। ब्रेकिंग मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे 4 नंबर मैंने थिक्सेना को दिया है, 4 नंबर जो है मैंने यहाँ पे रविंद्र जडेजा को दिया है और मैक्सवेल को मैंने यहाँ पर बॉलिंग के लिए सिर्फ जो है 2 नंबर दिया है और आर करण शर्मा को 4 नंबर दिया है, ठीक है।
पिछला परफॉर्मेंस देखा जाए दोनों टीमों का तो सबसे पहले सीएसके की बात करें तो फाइनल जीत के आ रही है ये टीम। सामने थी गुजरात टाइटंस, गुजरात के घर में ही मैच था, 214 का विशाल काय स्कोर बना था जिसको चेस किया। बारिश से प्रभावित मैच था, 15 ओवर में 171 का टारगेट मिला था और आखिरी गेंद पे टोटल चेस हुआ। जबरदस्त बैटिंग, फाइनल जीता, आखिरी गेंद पे जीता, एक प्रेशर सिचुएशन से मैच निकाला और सभी ने देखिए, ये देखिए बड़ा टोटल चेस किया जा रहा था और ऐसा नहीं कोई सेंचुरी मार गया। 26 रन बनाया ऋतुराज ने, 47 रन कॉनवे ने, 32 रन दुबे ने, 27 रन यहाँ पे रहाणे ने, अम्बातू ने 19 रन बनाए और जडेजा ने 15 रन बनाए। यानी कि सबने थोड़ा थोड़ा कंट्रोल किया और यही होना चाहिए, इसी को कहते हैं टीम गेम। गेंदबाज एक्सपोज हुए बट गेंदबाजों को यहाँ पे हम कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि विकेट ही ऐसी बनाई गई थी जहाँ पे रन्स बने। तो फाइनल जीत के आ रही है टीम और टीम गेम दिखाकर आ रही है, जिसकी वजह से मैंने 10 आउट ऑफ 10 मार्क्स दिया है यहाँ पर प्रीवियस परफॉर्मेंस के लिए सीएसके को। वहीं आरसीबी की बात की जाए तो आरसीबी को भी मैंने 10 आउट ऑफ 10 मार्क्स दिए हैं प्रीवियस परफॉर्मेंस के लिए, क्योंकि आखिरी मैच में इन्होंने 171 का टोटल खड़ा किया और सिर्फ उनसठ रन पर राजस्थान रॉयल्स को जो है रोक दिया, जो कि बहुत बड़ी बात होती है। एक अच्छा मोमेंटम लेकर आ रही है। पिछला मैच बहुत अच्छा गया था आरसीबी का, जिसमें विराट कोहली ने सेंचुरी जड़ी थी, फैफ ने अच्छा खेला था, नीचे ब्रेसवेल जो है ठीक ठाक खेलते हुए नजर आए थे, अनुज रावत ने 23 रन बनाए थे। गेंदबाजी तो बड़ी ही कमाल की रही और हम देख सकते हैं कि सिराज ने 2 विकेट उखाड़े, एक विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, और बहुत ही कमाल की गेंदबाजी हमें रही। सिर्फ जो है उनसठ रनों पे रोक दिया था आरसीबी की टीम ने। तो यहाँ पे 10 आउट ऑफ 10 मार्क्स मैंने दिया है आरसीबी को प्रीवियस परफॉर्मेंस के लिए। हेड टू हेड बैटल्स की बात की जाए तो 31 मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं, जिसमें से 21 सीएसके जीती है और सिर्फ 10 आरसीबी की टीम जीती है। तो यहाँ पर सीएसके का पलड़ा बहुत ज़्यादा भारी नजर आ रहा है, आधे से भी कम मैच जीती है आरसीबी की टीम। तो यहाँ पे 10 आउट ऑफ 10 मार्क्स सीएसके को और 5 आउट ऑफ 10 मार्क्स मिलते हैं आरसीबी को हेड टू हेड बैटल्स के लिए। लास्ट 5 मैचेस देखा जाए तो सीएसके 4 जीती है, 1 हारी है, जिसके लिए सीएसके को 8 पॉइंट्स मिले हैं और सिर्फ 2 मैच जीती है पिछले 5 मैचों में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम, जिसके लिए इनको 4 मार्क्स, सिर्फ 4 मार्क्स मिले हैं। तो यहाँ पर भी जो है सीएसके का पलड़ा भारी नजर आया। पॉइंट्स टेबल पर दोनों टीमें जो है मतलब दोनों टीमों ने अभी तक मैच नहीं खेला है, तो दोनों टीमों को 0-0 नंबर मैंने यहाँ पे पॉइंट्स टेबल के आधार पे दिए। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो चेन्नई में है ये मुकाबला, जहाँ के विकेट बहुत ही ज़्यादा स्लो विकेट मानी जाती है। गेंदबाजों का यहाँ पे दबदबा रहता है, खास करके स्पिनर्स का, स्लो बॉलर्स का, और पहली पारी में बैटिंग करना आसान रहता है, डिफेंड करने वाली टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ऐसे में कभी-कभी बड़े टोटल बन जाते हैं, लेकिन दूसरी पारी में चेस नहीं हो पाते हैं। गेंदबाजों का यहाँ पे दबदबा रहने वाला है। मुझे लग रहा है कि पहले मैच में 170 180 के आसपास का टोटल देखने को मिल रहा मिल सकता है। स्पिनर्स डोमिनेट करते हुए नजर आ सकते हैं। और ये जो मैदान है वो चेन्नई सुपर किंग का है। चेन्नई सुपर किंग के किले में घुस के चेन्नई सुपर किंग को हराना, चेन्नई सुपर किंग के किले को भेदना बहुत ज़्यादा टफ टास्क होता है और आरसीबी के लिए वो हमेशा ही मुश्किल काम रहा है। तो यहाँ पर सीएसके को 5 जो है बोनस पॉइंट्स मिलते हैं पिच रिपोर्ट के लिए, पिच के लिए, मतलब ग्राउंड के लिए, वेन्यू के लिए, क्योंकि ये चेन्नई का गढ़ है, चेन्नई का मैदान है, तो यहाँ पे पाँच एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट चेन्नई को मिल जाते हैं। फाइनल बैटल बताने से पहले मैं आपसे अनुरोध करना चाहूँगा कि हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल अपडेट टीम के साथ साथ इस मैच का फाइनल विनर देखने को मिलेगा कि फाइनली ये मुकाबला कौन सी टीम जीत सकती है। पिच रिपोर्ट, बहुत सारी चीज़ें आती हैं तो वो मैं टेलीग्राम पर कवर करता रहता हूँ। और दिन के दो दो मुकाबले होते हैं तो कभी दो मुकाबले की वीडियो मैं नहीं बना पाता हूँ दूसरे मुकाबले की, तो वो भी मैं टेलीग्राम पर कवर करता हूँ। तो टेलीग्राम से जरूर जुड़िए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत सारे फेक चैनल्स बने हुए तो उनसे बच के रहना है, लिंक से ही जुड़ना है। हालांकि आप सर्च कर सकते हैं at the rate Indian news expert, experts के बाद एस लगा देना, तभी आप मुझे ढूंढ पाओगे, ठीक है। तो फाइनल बैटल में यहाँ पर 82 मार्क्स मिले हैं सीएसके को और 62 मार्क्स मिले हैं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को। तो फाइनल बैटल जो है यहाँ पर चेन्नई सुपर किंग जीतती हुई नजर आ रही है और मेरे according according to me Chennai Super King may be the winner of this match. मुझे ऐसा लग रहा है कि पहला मैच चेन्नई सुपर किंग जीत सकती है। वैसे आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीत सकती है? आपको पता ही है, हमेशा ही मैं कहता हूँ cricket is the game of uncertainty, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीत सकती है, आप हमें comment करके जरूर बताइएगा। मुझे तो लग रहा है कि चेन्नई सुपर किंग जीतेगी। बाकी फाइनली ये मुकाबला कौन सी टीम जीत सकती है वो मैं टेलीग्राम पर बताऊंगा और इनिंग अपडेट भी वहीं पर दूंगा। फैंटेसी टीम की बात की जाए तो फैंटेसी टीम कुछ इस तरीके से नजर आ रही है। मैंने एम एस धोनी को एज ए विकेट कीपर लिया है, उसके अलावा Virat Kohli vice captain, Faf du Plessis, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Ruturaj Gaikwad, Ravindra Jadeja captain Maxwell, Rachin Ravindra, Cameron Green और शार्दुल ठाकुर यहाँ पे नजर आ रहे हैं। कैप्टन मैक्सवेल को बनाया और ये है हमारी सेफ टीम। रिस्की टीम की बात की जाए तो यहाँ भी एम एस धोनी है, Virat Kohli, Faf du Plessis, Mitchell, Ruturaj Gaikwad और रचित रविंद्र को कैप्टन, वाइस कैप्टन जडेजा को, ग्लैन मैक्सवेल, ग्रीन, चहर और सिराज यहाँ पे नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। और हमारा ये नया अंदाज, हमारा ये नया फॉर्मेट आपको कैसा लगा आप हमें comment करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।